Hi guys, welcome back to my another vlog. आज के वीडियो में मैं खाने पीने से ही स्टार्ट कर रही हूँ। हेल्दी खाना पीना ऑलवेज मैं प्रेफर करती हूँ। तो और आज की वीडियो मेरी होने वाली है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल, क्योंकि मैंने आप लोगों को बोला था कि मैं नोट्स वगैरह दिखाऊंगी अपने कैसे प्रिपेयर कर रही हूँ, जो कि क्लासरूम के मेरे नोट्स हैं। तो वो बिल्कुल एंड में दिखाऊंगी कि मैं किस तरीके से नोट्स बनाती हूँ, पूरा प्रोसीजर, और आप देख सकते हैं कि कैसे नोट्स हमें लिखवाए जाते हैं। तो उसके लिए वीडियो को एंड तक देखना। तो सबसे पहले ये कुछ खाने पीने के पार्ट को हटा के मैं कोचिंग से आई हूँ। ये कोचिंग डायरेक्ट कोचिंग से आने का पार्ट है। और देखा कि मेरा स्टडी टेबल पूरा मैस था, क्योंकि मैं कोचिंग से आने के बाद पाँच दस मिनट थोड़ा सा गैप लेके मैं कुछ चीज़ें ना रिवाइज़ करती हूँ कि जो मैंने कोचिंग में पढ़ा है उसको एक बार थोड़ा सा पढ़ लूँ, फिर उसके बाद खाना वाना खाती हूँ, then मैं आगे का प्रोसीजर करती हूँ। अच्छा, एक चीज़ और मुझे बोलनी थी, कुछ लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज किया था और वो मैंने नहीं देखा, तो वो यूट्यूब पे कमेंट करते हैं कि हमने आपको इंस्टाग्राम पे मैसेज किया है, आप वहाँ देख देख नहीं रही हैं। तो और जबकि मैंने देखा है, तो मैंने वहाँ जाके मैंने देखा कि नाम से एक बार देखा कि अगर मिल जाए ये इंसान, तो मुझे एक दो लोग मिले तो जिनका सिर्फ हाय हेलो यही मैसेज था। तो देखो प्लीज़ हाय हेलो ना करके आपके पास जो काम की बात है ना अपनी, बस वो करिए, क्योंकि इतना टाइम नहीं है हाय हेलो का रिप्लाई करने का, क्योंकि यहाँ अपने लिए ही टाइम नहीं बच पा रहा है, अपने ही इत, इतना सारा पढ़ाई का लोड है और उसके बाद फिर वीडियो मेंटेन करना डेली बेसिस पे, जिससे कि आप लोगों की भी कुछ हेल्प हो सके और किस तरीके से टिप्स एंड ट्रिक जितना मुझे मिलता है, जित सीखने को मिलता है, उतना मैं आप लोगों को भी गाइड करूं। बाकी आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं मुझे, ये मेरी इंस्टा आईडी है। जितना मेरे से होगा, जितना मुझे आता होगा, डेफिनेटली मैं रिप्लाई करूँगी, जवाब दूँगी, रिस्पॉन्स दूँगी। तो कोचिंग से आने के बाद मैंने खाना पीना खाया और अपने नोट्स बनाने लगी। अब आप देख रहे होंगे कि मैं एक रजिस्टर से दूसरे रजिस्टर में कॉपी कर रही हूँ, तो वो इसलिए कर रही हूँ कि मैं दो तरीके से नोट्स बनाती हूँ। एक क्लासरूम में बनाती हूँ, जो कि जब सर बोल रहे होते हैं, टीचर्स बोल रहे होते हैं, स्पेशली राहुल सर। जब राहुल सर बोल रहे होते हैं कोचिंग में, तो मैं उसे, वो इतना फास्ट बोल रहे होते हैं कि फेयर करना पॉसिबल नहीं है, फेयर हो ही नहीं सकता, वो रफ़ हो जाएगा ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक, क्योंकि आप बहुत फास्ट फास्ट लिखोगे तो अच्छी राइटिंग नहीं आएगी, नोट्स दिखने में सुंदर नहीं लगेंगे। तो मैं फेयर रजिस्टर नहीं ले जाती हूँ कोचिंग, अपना रफ़ रजिस्टर लेकर जाती हूँ, जिसमें कि फास्टली लिख लेती हूँ, जैसे जैसे सर बोल रहे होते हैं, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट, कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट। ये वीडियो में मम्मी आते हुए पीछे मेरी, और तो अब मैं घर पे आके बड़ी ही तसल्ली से इसको फेयर करती हूँ, then सारा रिवाइज़ करती हूँ। देखो एक चीज़ मैं आप लोगों को बोलूँगी, जो कि ये चीज़ मुझे पहले से भी पता थी, मैं पर्सनली भी फॉलो करती थी और सेम चीज़ राहुल सर बोलते हैं, तो यहाँ पे थोड़ी सी थिंकिंग मैच हुई तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि रिवीजन, रिवीजन बहुत मस्ट है। चीज़ें मुझे तो बहुत अच्छे से चीज़ें याद रहती हैं, क्यों? क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा चीज़ों को रिवाइज़ करती हूँ, एक एक चीज़ को ना इतना उसके पीछे पड़ जाती हूँ कि दस बार बीस बार जब तक मेरे दिमाग में प्रॉपर घुस नहीं जाता ना कि ऐसे टिप्स पे कोई पूछे तो मैं ऐसे बताऊँ, वैसा वैसा वाला मैं पढ़ती हूँ। तो ये दिखा रही हूँ मैं आपको। अब ये नोट्स मेरा स्टार्ट हो चुका है, जैसे मैं बनाती हूँ। ये मेरे कोचिंग्स के नोट हैं, कोचिंग के नोट्स हैं, जो कि देखो मैं रफ़ करके लाई हूँ कोचिंग में बिल्कुल। तो इसमें राइटिंग खिचड़ी ऐसी पक्की मिलेगी ना आपको, मतलब इसे कोई मेरे अलावा कोई नहीं समझ सकता, इवन डॉक्टर्स भी नहीं। एनीवेज, तो अगले पार्ट पे चलते हैं। अगले पार्ट पे आपको फेयर मिलेगा, जो कि फेयर काफ़ी हद तक सही मिलेगा, एक सिस्टमेटिक और ऑर्गेनाइज वे में मिलेगा आपको सब कुछ। तो और हाँ, एक चीज़ और करना है मुझे, और वो आप लोगों को भी करना चाहिए कि अपनी ना राइटिंग इम्प्रूव करिए, क्योंकि राइटिंग सुंदर होती है ना तो सामने वाले को ना सामने वाले पर इम्प्रेशन बहुत अच्छा पड़ता है, और इम्प्रेशन अच्छा पड़ता है तो एक इमेज भी अच्छी बनती है माइंड में कि हाँ कितनी सुंदर राइटिंग है इस टाइप से। तो बस आप लोग ये नोट्स देखिए, बाकी और नोट्स भी मैं दिखाती रहूँगी अपने। अभी तो इतने ही बनाया बनाया है तो सोचा इतने ही दिखाया जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और कहीं मत जाना, इस चैनल से जुड़े रहना, ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी। चलो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, बाय।